दोस्तों, यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online study with D K में। दोस्तों आज हम आपके लिए बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र के अंदर अध्याय बारह अभिप्रेरणा एवं अधिगम, जिसे Motivation and learning कहा जाता है, का बहुत ही अच्छा टॉपिक लेकर आए हैं। दोस्तों इस टॉपिक से भी CTET और UPTET के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आज हमने ये टॉपिक आपके लिए चयन किया है और आप इस टॉपिक के अंदर देखेंगे कि CTET और UPTET के अंदर किस प्रकार के क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आज का जो हमारा टॉपिक है अभिप्रेरणा एवं अधिगम, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं ताकि आपको इससे संबंधित जो बातें हैं वो क्लियर हो जाएं। अभिप्रेरणा का मतलब क्या होता है, अधिगम का मतलब क्या होता है, कौन कौन सी चीज़ें प्रभावित करती है, थोड़ी सी इनके बारे में बात करते हैं। तो देखिए अभिप्रेरणा जो होती है, अभिप्रेरणा का अर्थ और इसकी परिभाषा क्या होती है। तो अभिप्रेरणा जो होती है ये एक हमारे अंदर कार्य करने की इच्छा शक्ति का होना ही अभिप्रेरणा होता है। मतलब अभिप्रेरणा हमारे भीतर एक ऐसी शक्ति होती है जो उनके उद्दीपन का परिणाम होता है और जिसके माध्यम से बालक निश्चित व्यवहार की दिशा में सक्रिय और नियंत्रित रहता है और हमेशा सीखने के लिए छात्रों में उत्सुकता उत्पन्न कर उसे निरंतर क्रियाशील बनाए रखती है अभिप्रेरणा। तो ये अभिप्रेरणा होती है। और अभिप्रेरणा जो होती है ये हमें या किसी भी बालक को एक निश्चित उद्देश्य तक पहुंचने के लिए हमेशा अभिप्रेरित करती रहती है और उसे तब तक ये क्रियाशील बना कर रखती है जब तक कि व्यक्ति अपने लक्ष्य की प्राप्ति न कर ले। जब हमारा लक्ष्य हम प्राप्त कर लेते हैं तो वो अभिप्रेरणा हमारे लिए कम हो जाती है और हमारा लक्ष्य हमें हासिल हो जाता है। तो इस प्रकार से ये हमारे लिए एक अंदरूनी शक्ति के रूप में हमारे अंदर इच्छा शक्ति होती है जो हम किसी भी कार्य को एक क्रियाशीलता के साथ में जिससे कर पाते हैं। तो चलिए अब इसी के बारे में थोड़ी सी एक और बात यहाँ पर करते हैं कि अभिप्रेरणा कितने प्रकार की होती है। तो अभिप्रेरणा जो होती है ये दो प्रकार की होती है। एक होती है आंतरिक अभिप्रेरणा और एक होती है बाहरी अभिप्रेरणा, जिसे बाह्य अभिप्रेरणा भी कहा जा सकता है। देखिए अब आंतरिक अभिप्रेरणा क्या होती है, तो आंतरिक अभिप्रेरणा से तात्पर्य होता है स्वतः अभिरुचि, मतलब जो हमारे भीतर हमारे स्वयं के द्वारा जो हमें रुचि होती है किसी भी कार्य को करने की, किसी भी कार्य को सीखने की, किसी भी विषय वस्तु को सीखने की, तो वो हमारी आंतरिक अभिप्रेरणा है। और वो आंतरिक अभिप्रेरणा यदि हमारे अंदर होती है तो हम किसी भी कार्य को बिल्कुल कर सकते हैं। जब तक हमारे भीतर वो नहीं होगी, स्वतः अभिरुचि नहीं होगी, आंतरिक अभिप्रेरणा नहीं होगी, तो हम किसी कार्य में हमारी सफलता जो होती है वो कमज़ोर हो सकती है। तो कुल मिला करके हमें इंटरनली मोटिवेटेड रहना चाहिए। हमारी आंतरिक अभिरुचि जो है, आंतरिक अभिप्रेरणा जो है, उसके तहत यदि हम कोई सा भी कार्य करेंगे तो हम बहुत ज़्यादा उस कार्य के प्रति, उस लक्ष्य के प्रति क्रियाशील हो जाते हैं। तो ये हमारी आंतरिक अभिप्रेरणा होती है। अब एक होती है बाह्य अभिप्रेरणा। तो बाह्य अभिप्रेरणा क्या होती है? तो बाह्य अभिप्रेरणा से तात्पर्य एक ऐसे प्रोत्साहन से होता है जो बालकों को बाहरी वातावरण में दिया जाता है और उनके व्यवहार को एक निश्चित दिशा में इसमें मोड़ा जाता है। और बाह्य अभिप्रेरणा वह प्रोत्साहन होता है जो बालकों को बाहर से उस व्यक्ति के द्वारा दिया जाता है जो एक निश्चित दिशा में व्यवहार करने के लिए उसको प्रेरित करता है। ये एक बाह्य अभिप्रेरणा होती है। और बाह्य अभिप्रेरणा जो होती है वो कोई पुरस्कार हो सकता है, रुपये हो सकते हैं, वेतन हो सकता है, प्राप्तांक हो सकते हैं। ये सभी एक बाह्य अभिप्रेरणा होती है जो हमें एक पुरस्कार के तहत भी प्राप्त मिल सकती है। अभिप्रेरणा के चक्र। अभिप्रेरणा के तीन चक्र होंगे। पहला चक्र रहेगा आवश्यकता, दूसरा चक्र रहेगा अंतर्नोद और थर्ड चक्र रहेगा प्रोत्साहन या लक्ष्य। इसको प्रोत्साहन भी कह सकते हैं और लक्ष्य भी कह सकते हैं। ये तीन चक्र रहेंगे क्योंकि अभिप्रेरणा जो होती है उसमें सबसे पहले आवश्यकता होती है। किसी भी वस्तु की हमें कमी की अवस्था को हम आवश्यकता कहते हैं और आवश्यकता जब होती है तो हम उस आवश्यकता को पूरा करने के लिए जो भी कार्य करते हैं, जो भी क्रियाशीलता हमारे स्वभाव में बढ़ती है, क्रियाशीलता उत्पन्न होती है, उसी को हम अंतर्नोद कहते हैं। और जब हम वो कार्य पूर्ण कर लेते हैं, हम लक्ष्य प्राप्त कर लेते हैं, तो जो हमारा लक्ष्य होता है उसी को हम प्रोत्साहन कहते हैं या लक्ष्य कहते हैं। तो ये तीन अभिप्रेरणा के चक्र होते हैं। अब दोस्तों इससे संबंधित प्रश्न किस प्रकार के पूछे जाते हैं, तो चलिए अब हम प्रश्नों की ओर अपना रुख करते हैं और प्रश्न देखते हैं, क्योंकि हमारा डिटेल फिर ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो इसलिए हम चर्चा को यहीं पर समाप्त करते हैं और उससे संबंधित प्रश्न देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न यहाँ पर है, प्रेरणा विद्यार्थी में रुचि उत्पन्न करने की एक कला है और ऐसी रुचि जो या तो छात्र में ही है या नहीं, इस रुचि का उसे आभास ही नहीं है। निम्न में से कथन किस विद्वान का है? तो यहाँ पर यह कथन हमारा रहेगा ऑप्शन सेकेंड, थॉमसन के द्वारा ये कथन दिया गया है। चलिए अगला है, मनोवैज्ञानिक के अनुसार अभिप्रेरणा चक्र के क्रमिक कदम निम्नलिखित में से कौन से हैं? देखिए अभी हमने देखा कि अभिप्रेरणा जो होती है उसके तीन चक्र हुआ करते हैं। सबसे पहला चक्र होता है आवश्यकता, दूसरा चक्र होता है अंतर्नोद और थर्ड होता है प्रोत्साहन या लक्ष्य। तो ये तीनों ही अभिप्रेरणा के क्रमिक चक्र होते हैं। तो ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। चलिए अगला है, स्वतः अभिरुचि का संबंध निम्न में से किससे होता है? तो स्वतः अभिरुचि का मतलब हमने देखा, चर्चा में देखा, आपने सुना होगा थोड़ा सा पहले। स्वतः अभिरुचि मतलब सेल्फ मोटिवेशन, जो हमारे इंटरनल अंदर से आता है, हमारे स्वयं के अंदर होता है, किसी कार्य को करने की हमारे स्वयं की जो इच्छा होती है उसे हम आंतरिक अभिप्रेरणा कहते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। चलिए अगला है, रुचि, आदत और सामुदायिकता किस प्रकार के प्रेरक के उदाहरण हैं? तो देखिए, रुचि, आदत और सामुदायिकता ये अर्जित प्रकार के प्रेरक होते हैं, क्योंकि रुचि, आदतें और सामुदायिकता मतलब समूह से जो हम प्राप्त करते हैं, समूह में रहकर जो चीज़ें हमारे अंदर आती है, जिनसे हम प्रेरित होते हैं, तो ये हमारे लिए एक अर्जित प्रेरक होता है। हम जिस प्रकार के समुदाय के साथ बैठेंगे, जिस प्रकार के समुदाय में रहेंगे, उस प्रकार के हमें मोटिवेशन मिलेंगे, उस प्रकार के हमें अंदर प्रेरणाएं आएंगी, तो ये एक अर्जित प्रेरक होता है। चलिए अगला है, अभिप्रेरणा के कार्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? अब यहाँ पर हमें असत्य कथन को देखना है, तो सीधे मैं यहाँ उत्तर को टिक कर देता हूँ। अब देखते हैं उत्तर। उत्तर हमारा यहाँ रहेगा सेकेंड। संवेगों में यदि पर्याप्त संशोधन कर दिया जाए तो ये भावनाओं, विचारों, उद्देश्यों और रुचियों का रूप ले लेते हैं, लेकिन यह मानव व्यक्ति को एक विशिष्टता प्रदान नहीं करते हैं। देखिए, संवेगों में यदि पर्याप्त संशोधन कर दिया जाता है, भावनाओं, विचारों और उद्देश्यों, रुचियों का रूप ले लेते हैं, लेकिन मानव के व्यक्तित्व को एक विशिष्टता प्रदान नहीं करते हैं। तो ये यहाँ पर हमारा सही नहीं है, असत्य कथन है। चलिए अगला है, अगला हमारा क्वेश्चन है, योकम और सिम्पसन ने सीखने की जो विशेषताएं दी है निम्न में से कौन सा सही है? अब योकम ने और सिम्पसन ने सीखने की जो विशेषताएं बताई हैं तो कौन सी बताई हैं, इनमें से कौन सी सही है? देखिए, सीखना संपूर्ण जीवन चलता है, सीखना अनुभवों का संगठन है, थर्ड है सीखना व्यक्तिगत और सामाजिक दोनों से है, और उपरोक्त फोर्थ है उपरोक्त सभी। देखिए, अधिगम जिसको हम कहते हैं सीखना, तो सीखना जो होता है बिल्कुल जीवन पर्यंत ही चलता है, इंसान जीवन पर्यंत कुछ ना कुछ सीखता रहता है, हमेशा अधिगम निरंतर चलता रहता है। तो यहाँ पर हमारे जो कथन है वो चारों ही सही हैं, तो यहाँ उपरोक्त सभी हमारा सही उत्तर रहेगा। चलिए अगला है, सीखने के व्यक्तिगत कारकों में से निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? अब ऑप्शन फर्स्ट है सीखने वाले की अभिवृद्धि, तो ये बिल्कुल सीखने के व्यक्तिगत कारकों में शामिल होता है। शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य ये भी शामिल होता है। थर्ड है सामाजिक वंशक्रम का ज्ञान, ये शामिल नहीं है, और सीखने का समय तथा अवधि ये शामिल होता है। तो यहाँ पर हमारा उत्तर रहेगा ऑप्शन थर्ड जो सम्मिलित नहीं है, ऑप्शन थर्ड जो रहेगा ये सम्मिलित नहीं है, सीखने के व्यक्तिगत कारकों में ये शामिल नहीं रहेगा, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। चलिए अगला है, अब जो प्रश्न है हमारे CTET और UPTET के अंदर पूछे गए प्रश्न है इस टॉपिक से, तो सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा क्या करती है सीखने की प्रक्रिया में? ऑप्शन फर्स्ट है शिक्षार्थियों की स्मरण शक्ति को पैना बनाती है, सेकेंड है पिछले सीखे हुए नए अधिगम से अलग करती है, थर्ड है शिक्षार्थियों को एक दिशा में सोचने के योग्य बनाती है, ऑप्शन फोर्थ है शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है।
अभिप्रेरणा शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है। ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। चलिए अगला है, रिक्त स्थान को एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाता है। ऑप्शन फर्स्ट है कक्षा में अधिकतम उपस्थिति, सेकंड है शिक्षक द्वारा दिया गया उपचारात्मक कार्य, थर्ड है विद्यार्थी द्वारा प्रश्न पूछना, फोर्थ है कक्षा में एकदम खामोशी। तो यहाँ हमारा सही उत्तर जो रहेगा विद्यार्थी के द्वारा प्रश्न पूछना एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाता है। चलिए अगला है, अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरण या अभिप्रेरणा। ऑप्शन फर्स्ट है सीखने वाले की स्मृति को तेज बनाता है, सेकेंड है पुराने अधिगम से नए अधिगम को विभेदित करता है, थर्ड है एक दिशी रूप में सोचने सीखने वालों को प्रस्तुत करता है, फोर्थ है नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि का सृजन करता है। देखिए यही प्रश्न थोड़ी देर पहले भी आया था और यहाँ पर ये UPTET के अंदर पूछा गया, वहाँ ये CTET के अंदर पूछा गया था, CTET दो हज़ार ग्यारह में, और यही प्रश्न UPTET दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया। दोनों में लगभग प्रश्न मिलते जुलते ही प्रश्न रहते हैं। यहाँ पर फोर्थ विकल्प को चेंज कर दिया है, उसमें फोर्थ विकल्प अलग था, उसमें था विद्यार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है, यहाँ रुचि का सृजन करता है। तो इतना सा चेंज किया है और बाकी प्रश्न हमारा वही है। तो ये हमारा ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर सही उत्तर है। चलिए अगला है, आप देखते हैं कि एक छात्र बुद्धिमान है, अब आप क्या करेंगे? ऑप्शन फर्स्ट उसके साथ संतुष्ट रहेंगे, सेकंड है उसे अतिरिक्त गृह कार्य नहीं देंगे, और थर्ड है वह जैसे अधिक प्रगति कर सके उसे उस तरह से अनुप्रेरित करेंगे, फोर्थ है उसके अभिभावक को सूचित करेंगे कि वो बुद्धिमान है। तो हमारा कार्य वहाँ पर क्या रहेगा? ऑप्शन थर्ड, वो जैसे अधिक प्रगति कर सके उसे उस तरह से हम अनुप्रेरित करेंगे, ये हमारा कार्य रहेगा। चलिए अगला है, विद्यालय में विद्यार्थियों को कैसे अभिप्रेरित करना उचित है? ऑप्शन फर्स्ट है चुने गए अध्ययन द्वारा, सेकंड है प्रासंगिक अध्ययन द्वारा, थर्ड है गहन अध्ययन द्वारा, फोर्थ है सस्वर अधिगम द्वारा। तो अधिगम जो प्रक्रिया रहेगी उसके तहत अभिप्रेरित करना यहाँ पर उचित रहेगा। तो ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा सस्वर अधिगम। चलिए अगला है, बाह्य अभिप्रेरणा में समावेशित किया जाएगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। बाह्य अभिप्रेरणा से मतलब क्या होता है? बाह्य अभिप्रेरणा जो होती है हमें बाहर से प्राप्त होती है, जो पुरस्कार के रूप में भी हो सकती है, दंड के रूप में भी हो सकती है, हमें किसी वेतन के रूप में भी हो सकती है। इसे हम बाह्य अभिप्रेरणा कहते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट है प्रशंसा एवं दोषारोपण, सेकंड है प्रतिद्वंदिता, थर्ड है पुरस्कार एवं दंड, फोर्थ है परिणाम का ज्ञान। तो यहाँ हमारा उत्तर रहेगा ऑप्शन फर्स्ट एक और दो, सेकंड है एक दो तीन, थर्ड है केवल दो, और फोर्थ है ये सभी। तो यहाँ हमारा उत्तर रहेगा ये सभी जो रहेंगे बाह्य अभिप्रेरणा में समावेशित किए जाएगा। अगला है अभिवृत्ति है।
अभिवृत्ति क्या है? ऑप्शन फर्स्ट है एक भावनात्मक प्रवृत्ति जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी या नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती है। जी हाँ, यही हमारा सही उत्तर है, ऑप्शन फर्स्ट ही, एक भावनात्मक प्रवृत्ति जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी और नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया देती है। चलिए अगला है, अभिप्रेरणा की व्याख्या जन्मजात मूल प्रवृत्तियों के आधार पर की जाती है, ये किसने कहा है? तो यहाँ ये कथन जो है किसने कहा है? तो ऑप्शन फर्स्ट है, ये मैकडूगल ने कहा है। अगला है, आप एक कक्षा शिक्षक के तौर पर छात्रों को प्रेरित करते हैं। ऑप्शन फर्स्ट है निर्देश निर्धारित करके, सेकंड है श्याम पट्ट का प्रयोग करके, थर्ड है दृष्टांत उदाहरण द्वारा, फोर्थ है छात्रों की सक्रिय भागीदारी के द्वारा। तो यहाँ हमारा उत्तर रहेगा ऑप्शन फर्स्ट एक दो तीन, सेकंड है एक और चार, थर्ड है दो और चार, फोर्थ है ये सभी। तो हमारा उत्तर रहेगा ऑप्शन फोर्थ ये सभी। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने के लिए अधिकतम रूप से अभिप्रेरित करता है? अब कौन हमें अभिप्रेरित करता है? ऑप्शन फर्स्ट है बहुल बहुत सरल या कठिन लक्ष्यों को चयन करने की प्रवृत्ति, सेकंड है लक्ष्यों को प्राप्त करने में व्यक्तिगत संतुष्टि, और थर्ड है बाह्य कारक, फोर्थ है असफलता से बचने के लिए अभिप्रेरण। तो यहाँ हमारा जो सही उत्तर रहेगा ये रहेगा ऑप्शन सेकंड, लक्ष्य को प्राप्त करने की व्यक्तिगत संतुष्टि। यही हमें सीखने के लिए अधिकतम रूप में अभिप्रेरित करता है। मतलब जब हम हमारे लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं, जो हमारा सेल्फ मोटिवेशन होता है, जो हमारी आंतरिक अभिप्रेरणा होती है, उसमें हमें कोई कार्य करके जो आनंद, जो प्रसन्नता हमारे भीतर प्राप्त होती है, वही हमारी व्यक्तिगत संतुष्टि होती है। और वो हम तभी मिलेगी जब हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं और उसे प्राप्त करने के लिए हम बहुत क्रियाशील बन जाते हैं। तो यहाँ ऑप्शन सेकंड जो रहेगा ये हमारा उत्तर रहेगा। चलिए अगला है, राजेश अति लोलुप पाठक है। वो अपने कोर्स की पुस्तकें पढ़ने के अतिरिक्त प्राय पुस्तकालय जाता है। मतलब जो उसको सिलेबस है उसको तो पढ़ता ही है, पर उसके अतिरिक्त प्राय पुस्तकालय जाता है और भिन्न प्रकरणों पर पुस्तकें पढ़ता है। इतना नहीं, राजेश भोजन अवकाश में अपनी परियोजना का कार्य करता है। उसे परीक्षाओं के लिए पढ़ने के लिए अपने शिक्षकों और अभिभावकों के द्वारा कभी भी कहने की जरूरत नहीं। वो वास्तव में सीखने सीखने का आनंद लेता नजर आता है। उसे रिक्त स्थान के रूप में सर्वाधिक बेहतर रूप में वर्णित किया जा सकता है। अब देखिए राजेश यहाँ पर किस प्रकार का विद्यार्थी है कि वो जब देखो जब कुछ ना कुछ पढ़ता रहता है। मतलब उसको एक अंदर से खुशी मिलती है, किसी भी चीज़ को पढ़ता है और उसको सीख जाता है तो उसके अंदर एक प्रसन्नता उत्पन्न होती है। और जब इस प्रकार की प्रसन्नता हमारे भीतर उत्पन्न होती है तो वो हमारी आंतरिक अभिप्रेरणा होती है। तो राजेश यहाँ किस प्रकार का शिक्षार्थी है? तो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित शिक्षार्थी रहेगा राजेश। यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट जो बताया गया है ये यहाँ पर हमारा सही उत्तर है। चलिए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है और हमें भी इस प्रकार से सेल्फ मोटिवेटेड अंदर से आंतरिक अभिप्रेरित रहना चाहिए, ताकि हम जो कुछ भी सीखें और हमें सीखने से खुशी मिलती है। मतलब जो कार्य हम करें जिससे हमें खुशी मिले वो कार्य हमें करना चाहिए, जिससे हमारा लक्ष्य हमें आसानी से प्राप्त हो। अगला है, बालकों में सीखने के प्रति बालकों में सीखने में प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी माना जाता है? ऑप्शन फर्स्ट है बालक की व्यक्तित्व का आदर, सेकंड है पुरस्कार दंड, थर्ड है प्रशंसा एवं भर्त्सना, फोर्थ है उपरोक्त सभी। तो यहाँ हमारा उत्तर रहेगा उपरोक्त सभी जो रहेंगे वो प्रेरणा के रूप में उपयोगी माना जा सकता है। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन अपने बच्चे को आंतरिक प्रेरणा दे रहा है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए, फादर रॉबर्ट अपनी कक्षा के उन बच्चों को चॉकलेट देते हैं जो अच्छा व्यवहार करते हैं। अब बच्चों को चॉकलेट मिलना, तो बच्चे को यहाँ पर एक खुशी मिल रही है, परंतु चॉकलेट के रूप में उसे पुरस्कार दिया जा रहा है जो चॉकलेट के रूप में है। तो अभिप्रेरणा कौन सी हुई? बाह्य अभिप्रेरणा, क्योंकि बाह्य अभिप्रेरणा एक प्रोत्साहन हो सकती है, एक वेतन हो सकता है, धन हो सकता है, एक दंड हो सकता है, पुरस्कार हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ये बाह्य अभिप्रेरणा होती है। चलिए अगला है, अगली कक्षा में कक्षोन्नति पाने पर नंद कुमार अपने पुत्र को कहानी की पुस्तकें देते हैं, बाह्य अभिप्रेरणा। थर्ड है, अपने पुत्र के जन्म दिवस पर गिरजेश कुमार दावत देते हैं। और फोर्थ है, विज्ञान विषय में सर्वोच्च अंक पाने पर राकेश कुमार अपने पुत्र की प्रशंसा करते हैं। अब देखिए यहाँ पर राकेश कुमार जो है अपने पुत्र की प्रशंसा करेंगे तो बच्चे को अंदर से खुशी मिलेगी, एक प्रसन्नता उसके मन में झलकेगी। तो यहाँ पर उसको एक आंतरिक अभिप्रेरणा मिल रही है। तो फोर्थ ऑप्शन जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। चलिए अगला है, अभिप्रेरणा के स्रोत कौन कौन से हैं? तो देखिए अभिप्रेरणा के स्रोत जो हैं, ऑप्शन फर्स्ट दिया आवश्यकता, सेकंड दिया चालक, थर्ड है प्रेरक, फोर्थ है इच्छा। तो अभिप्रेरणा जो होती है उसके स्रोत जो होती है इच्छा, ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा ये इसके स्रोत होते हैं, क्योंकि जब हमें किसी चीज़ की इच्छा होती है तो ये एक स्रोत के रूप में यहाँ पर कार्य करती है। अगला है, मैस्लो के अनुसार अभिप्रेरण सिद्धांत को कहा जाता है। तो यहाँ क्या कहा जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट है आवश्यकता का सिद्धांत, सेकंड है शारीरिक सिद्धांत, थर्ड है दृढ़ इच्छा शक्ति सिद्धांत, फोर्थ है अंतर्नोद का सिद्धांत। तो अभिप्रेरणा सिद्धांत जो होता है उसको कहा जाता है आवश्यकता का सिद्धांत। ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। चलिए अगला है, प्रेरणा का वही संबंध उपलब्धि से है जो अधिगम का रिक्त स्थान से है, तो जो अधिगम का बोध से होता है, ऑप्शन थर्ड यहाँ पर सही उत्तर। अगला है, बच्चों को सीखने हेतु अभिप्रेरित करने के लिए शिक्षक को बढ़ावा देना चाहिए। अब शिक्षक को किस बात के लिए बढ़ावा देना चाहिए? ऑप्शन फर्स्ट है प्रतिस्पर्धा, सेकेंड है कक्षा में प्रथम आने वाले बच्चों को पुरस्कृत करके, थर्ड है सीखने हेतु उचित स्थिति और वातावरण का सृजन करके, फोर्थ है कक्षा में प्रतिभाशाली बच्चों की प्रशंसा करके। तो यहाँ पर सबसे जरूरी चीज़ जो है वो होती है सीखने हेतु उचित स्थिति और वातावरण का सृजन करके। ऑप्शन थर्ड जो रहेगा सही उत्तर रहेगा। चलिए अगला है, एक विद्यार्थी द्वारा उच्च स्तरीय सृजन, एक विद्यार्थी उच्च स्तरीय सृजनशील रंगमंची कलाकार बनना चाहता है तो उसके लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपाय सबसे कम प्रेरक होगा? ऑप्शन फर्स्ट है, अब देखिए सबसे कम प्रेरक के रूप में हमें देखना है। ऑप्शन फर्स्ट है राज्य स्तरीय प्रतियोगिताओं को जीतने का प्रयास करना ताकि छात्रवृत्ति पाई जा सके। सेकेंड है अपने रंगमंची कलाकार साथियों के साथ समानुभूतिपूर्ण स्नेही तथा सहयोगी संबंध विकसित करना। थर्ड है उन रंगमंची कौशलों को अधिक समय देना जिनसे वह प्रफुल्लित होता हो। फोर्थ है संसार के श्रेष्ठ रंगमंची कलाकारों की निष्पत्ति से संबद्ध साहित्य पढ़ने के लिए उसे सीखने के लिए प्रयासरत कहना। तो यहाँ हमारा जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन फर्स्ट। ये यहाँ पर उसके लिए सबसे कम प्रेरक होगा क्योंकि यहाँ पर उसको छात्रवृत्ति मिल रही है और छात्रवृत्ति मिलना उसके लिए यहाँ पर बाह्य अभिप्रेरणा कार्य करेगा, जबकि अन्य तीनों कथन के अंदर उसको एक आंतरिक अभिप्रेरणा मिलेगी जो उसको ज़्यादा क्रियाशील बना के रखेगी। तो यहाँ पर ये ऑप्शन फर्स्ट जो है ये सबसे कम प्रेरक होगा। चलिए अगला है, एक आंतरिक बल जो प्रोत्साहित करता है और व्यवहारपरक प्रतिक्रिया के लिए बाध्य करता है, उस प्रतिक्रिया को विशिष्ट दिशा उपलब्ध कराता है। ऑप्शन फर्स्ट है अभिप्रेरण, सेकेंड है अध्यावसाय, थर्ड है संवेग, फोर्थ है वचनबद्धता। तो देखिए हमने शुरुआत में चर्चा की हमारे भीतर एक आंतरिक शक्ति जो हमारी इच्छा शक्ति होती है किसी भी कार्य करने के लिए, जो हमें बार बार प्रोत्साहित करती है, उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं अभिप्रेरणा। तो यह हमारा ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये सही उत्तर है। अगला है, निम्न में से कौन से शब्दावली प्राय अभिप्रेरणा के साथ बदलाव अंतः बदलाव के साथ इस्तेमाल की जाती है? तो जिसे हम कह सकते हैं आवश्यकता। ऑप्शन थर्ड जो रहेगा ये अंतः बदलाव के साथ इस्तेमाल की जाती है। चलिए अगला है, रिक्त स्थान प्रेरणाएं अनुभूतियों के संतुष्टिकरण की अवस्थाओं तक पहुंचने और व्यक्तित्व लक्ष्यों को प्राप्त करने की आवश्यकता को संबोधित करती है। तो यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट है प्रभावी, सेकंड है भावात्मक, थर्ड है संरक्षण उन्मुखी, फोर्थ है सुरक्षा उन्मुखी। तो यहाँ पर हमारा सही उत्तर रहेगा ऑप्शन सेकंड भावात्मक। चलिए अगला है, विद्यार्थियों को स्वच्छता के लिए प्रेरित करने हेतु उन्हें स्वच्छता समिति का सदस्य बनाना प्रतिबिंबित करता है। ऑप्शन फर्स्ट है प्रेरणा की सामाजिक सांस्कृतिक संकल्पनाएं, थर्ड सेकेंड है प्रेरणा का व्यवहारवादी उपागम, थर्ड है प्रेरणा का मानवतावादी उपागम, फोर्थ है प्रेरणा का संज्ञानात्मक उपागम। देखिए उनको स्वच्छता समिति का सदस्य बनाया गया, स्वच्छता के लिए प्रेरित करना। तो यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट प्रेरणा की सामाजिक सांस्कृतिक संकल्पनाएं सही उत्तर रहेगा। अगला है प्राथमिक विद्यालय शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से किस रणनीति को अपनाना चाहिए? तो ऑप्शन फर्स्ट है प्रत्येक गतिविधि को प्रेरक के रूप में प्रोत्साहन, पुरस्कार और दंड का उपयोग करके। अगला है बच्चों को उनकी रुचियों के अनुसार अपने लक्ष्य निर्धारित करने और उन्हें पाने में उद्यम में सहायता करना। और थर्ड है पूरी कक्षा के लिए मानक लक्ष्य निर्धारित करना, उनकी उपलब्धि के आकलन को कठोर मानदंड निर्धारित करना। फोर्थ है प्रत्येक विद्यार्थी को अंक लाने के लिए स्पर्धा को प्रोत्साहित करना। तो बच्चों को उनकी रुचियों के अनुसार लक्ष्य निर्धारित करना और उन्हें पाने के उद्यम में सहायता करना। देखिए हर बच्चे की रुचि अलग अलग रहेगी तो उसका लक्ष्य भी हमें अलग अलग निर्धारित करना है, और जब बच्चा उस लक्ष्य को निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त करेगा तो उसे एक खुशी मिलेगी, वो अभिप्रेरित होगा। तो उसके उनके लक्ष्य को पाने के उद्यम में हमें उनकी सहायता करना, तो ये हमारा सही उत्तर रहेगा। चलिए अगला है विद्यार्थी द्वारा गणित की कक्षा में सीखी गई अवधारणा का उपयोग भूगोल की कक्षा में किया जाता है। देखिए विद्यार्थी के द्वारा गणित की कक्षा में सीखी गई अवधारणा का उपयोग भूगोल की कक्षा में किया जाता है, यह उदाहरण है। ऑप्शन फर्स्ट है सकारात्मक अंतरण का, सेकंड है नकारात्मक अंतरण का, और थर्ड है शून्य अंतरण का, फोर्थ है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ ये ऑप्शन थर्ड शून्य अंतरण का उदाहरण है। चलिए अगला है कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को क्या कहे कि उन्हें भीतरी प्रेरणा के साथ कार्य करने के लिए प्रोत्साहित कर सके। अब क्या कहेगी शिक्षिका बच्चों को जिससे वो भीतरी प्रेरणा के साथ में प्रोत्साहित कर सकती है। फर्स्ट है तुम उसके जैसे क्यों नहीं हो सकते, देखो उसने इसे एकदम ठीक कर दिया। सेकंड है काम जल्दी पूरा करो तो मैं तुम्हें एक टॉफी मिलेगी। थर्ड है इसे करने की कोशिश करो तुम सीख जाओगे। फोर्थ है चलो इसे उसके करने के पहले समाप्त कर लो। तो यहाँ पर शिक्षिका क्या कहेगी, चलो उसके उसे इसे उसके करने के पहले समाप्त कर लो। ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा ये यहाँ पर सही उत्तर है। चलिए अगला है कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अध्ययन करने हेतु आंतरिक रूप से उत्प्रेरित करने के लिए कैसे प्रोत्साहित करेगी? ऑप्शन फर्स्ट है प्रतियोगिता प्रतियोगितात्मक परीक्षण से, सेकंड है व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करने और उसमें निपुणता पाने में मदद करने मदद दे करके, थर्ड है साफ दिखाई देने दिखाई पड़ने वाले इनाम देकर जैसे टॉफ़ी, फोर्थ है उसमें चिंता और डर पैदा करके। तो उसको आंतरिक रूप से हमें उत्प्रेरित करना है और उसके लिए हमें कैसे उसको प्रोत्साहन देना है, तो व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करके उसमें निपुणता पाने में उसकी मदद दे करके। हम जब बच्चे को एक लक्ष्य निर्धारित करेंगे, उसको उसमें निपुणता दिला देंगे तो बच्चा अंदर से उत्प्रेरित हो जाता है, बहुत खुश हो जाता है। तो इस प्रकार से हम उसकी मदद यहाँ पर कर सकते हैं। चलिए अगला है, छात्रों में रुचि उत्पन्न करने की कला है। ऑप्शन फर्स्ट शिक्षण, सहानुभूति, समदृष्टि, प्रेरणा। देखिए अभिप्रेरणा ही छात्रों में रुचि उत्पन्न करने की कला है। यहाँ पर सही उत्तर हमारा अभिप्रेरणा जिसको कहते हैं या प्रेरणा बोल दिया है, यहाँ पर लिख दिया है। चलिए अगला है, आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत रिक्त स्थान के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। तो ऑप्शन सेकंड जो रहेगा मैस्लो, ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। अगला है, मनोलैंगिक विकास में सुप्तावस्था का वर्ष अंतराल संबंधित होता है। तो यहाँ हमारा सही उत्तर है ऑप्शन सेकंड छः से यौवन तक, मतलब छः वर्षों से यौवन तक ये संबंधित होता है मनोलैंगिक विकास में। अगला है, परिवेश की वस्तु जिसे प्राणी प्राप्त करने का प्रयास करता है कही जाती है। ऑप्शन फर्स्ट है प्रबलन, सेकंड है प्रेरक, थर्ड है उद्दीपक, फोर्थ है प्रलोभन। तो यहाँ हमारा जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा प्रेरक, क्योंकि प्रेरक जब तक हमारे सामने नहीं होगा हमारे अंदर अभिप्रेरणा नहीं आएगी। तो प्रेरक यहाँ पर होना जरूरी है। तो उस परिवेश की, हमारे आसपास की उस वस्तु को हम प्रेरक कहेंगे जिसे हम प्राप्त करने के लिए प्रयासरत करेंगे, प्रयासरत रहेंगे। तो दोस्तों ये थे हमारे अभिप्रेरणा और अधिगम टॉपिक से सैंतीस प्रश्न, और आज का जो टॉपिक था वो हमारा खत्म हुआ। आप चैनल पर इतने समय तक बने रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो में। Thank you.